प्यार अंधा होता है और प्यार रंग रूप या सौंधर देखकर नहीं किया जाता है। गरीब होती हैं कि इसका कोई अंधाजा भी नहीं लगा जा सकता। वले ही आपको ये जोड़ियां आजीब लग सकती हैं पर उन लोगों को एक दूसरे से कोई शिकायत नहीं है। वो लोग एक दूसरे को लेकर काफे खुश होते हैं और आज हम कुछ ऐसी ही जोड़ियों के बारे में बात करेंगे जिनने देखकर आप दंग रह जाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को जरूर दबाएं। वेश की रूप में ले लिया और उसकी हेलन से शादी करवादी। ये दुनिया में एक मात्र ऐसी जोड़े है और ये बहुती दुरलप रगार की है। ये एक विचित्र जोड़ी है जिसमें 4 फीट का बौना आदमी 6 फीट 3 इंच लंबी एक ट्रांसजेंडर महिला से शादी कर लेता है। अंटन क्राफ्ट एक वेटलिफ्टिंग चैंपियन है और उनकी पत्नी चाइना बिल का जन्म एक पुरुष के रूप में हुआ था। हलंकि उन्होंने अपने आपको इस कदर बदल लिया कि अब वो बिलकुल एक महिला के तरह देखती है। इस अविश्वस्निय जोड़ी को देख के लगता है कि प्यार की कोई सीमा नहीं है और ये रंग, लिंग या उचाई के बारे में कोई परवाह नहीं करता। गैबरियला और विक्टर पर आलता। गैबरियला और विक्टर दूनों ही काफी अजीब और अविश्वस्निय इंसान हैं और उनकी जोड़ी भी अजीब ही है। ये एक ऐसी जोड़ी है जिसके शरीर का अधिकांच हिस्सा टैटूस से भरा पड़ा है। विक्टर के शरीर का 90 प्रतिशत हिस्सा टैटूस से भरा हुआ है जिबकि गाब्रियला के शरीर के 65 प्रतिशत हिस्से पर टैटूस है शौन स्टीफिंसन और मिंडीनेस शौन एक अमेरिकी चिकेटसक, लेखक और मोटिवेशनल स्पीकर हैं जिनके लंबाई सिर्फ 3 फीट है जन्म से ही शौन औस्टोजेनेसिस इंपरफिक्टा बेमारी का शकार हैं जसके कारण वो चल नहीं सकते और चलने के लिए वो वीलचेर का उपयोग करते हैं हरानी की बात यह है कि उनकी पत्नी मिंडी एक पूरी तरीके से सामानने और सुन्दर महिला है इस जोड़ी को देखकर भले ही आपको अजीब लगे पर वो दोनों एक दूसरे को लेकर बेहाद खुश है काईली जोन्स और मरोरी मक्को यह दुनिया की एक बहुत ही अजीब और अनोखी जोड़ी है काईली को एक ऐसी औरत से प्यार हो गया जो उससे साथ साल बड़ी है इतना ही नहीं मरोरी उसकी असल दावी भी है शायद यह दुनिया की एक मात रैसी जोड़ी होगी दोस्तों आज की एपिसोड में बस एतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे साथे बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने बारी हर एक वीडियो का आपको अपडेट मिल सके तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद